हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी कॉमिक वर्ल्ड में चापर आज हम देखेंगे एक नया एपिसोड डेडपूल मर्स विद अमाउथ का यसमें आज हम देखेंगे डेडपूल वर्सेस डेडपूल जी हाँ और वो डेडपूल होंगे दूसरे मल्टिवर्स के तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं डेडपूल और जॉंबी डेडपूल को पोर्टल की तुरू एक टाइमेंशन में गिरते होए और वो साम पर डेड़पुल उसे समझाने की कोशिश तो करता है लेकिन वो कंफ्यूज हो जाता है जिस वज़े से डेड़पुल उसे देखकर कहता है कि हम लोग इससे कहीं ज्यादा कूल है और वो जाते हुए कहता है ठीके हम यहां से जाते है हमें कोई न कोई और मल्टिवर्स मिली ज देख देता है जिसके अंदर फज़ जाता है डेड़पुल और वो जॉम्भी डेड़पुल से कहता है डेड़पुल उन्होंने मुझे पकड़ लिया है तुम भागो और अपनी जान बचाओ जिस पर तुम डेड़पुल कहता है बहुत अच्छा मजाग था और 10 मिनिट ब लिया और तुमारा डाइमेंशन निकला जिस पर मेज़ डेड़पुल उससे कहता है चुप रहो यह पोर्टल तीन दिनों से यहाँ पर है और मेरे 10 वोलेंटेर्स की टीम उसके अंदर चली गई है बता नहीं उनके साथ क्या हुआ होगा जिस पर डेड़पुल कहता है उनक हमारी डेड़पुल को इम्मोबलाज कर देता है लेकिन डेड़पुल एक ट्रिक इस्तमाल करके उसे ही हराकर उसके कपड़े पहन कर निकल जाता है और उसके बाद वो एक सॉल्डर से कहता है कि मुझे साइंस बिल्डिंग ले चलो जिस पर सॉल्डर कहता है ठीक है वहाँ मैं डाइमेंशन क्यूँ और चो आदमी मेरे साथे उसे एने एक बच्चे को खाते हुए देखा है लेकिन डेड़पुल उसे लेकर वहाँ से जाते हुए कहता है शौटी ये मैं हूँ तुमने मुझे पहचाना नहीं इस पर ढमी डेड़पुल कहता है हाहां पहचान लिया मैं तो सिर्फ मजा करा था उसे पहले से पता था ये तुम हो डेड़पुल जौंबी डेड़पुल के साथ उस पोर्टल की तरफ भाग रहा था लेकिन उसी वक्त होस में आ जाता है मेजर डेड़पुल और उन पर गोलिया चलाने लगता है लेकिन वक्त रहते कहा है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पोर्टल के तुरू ट्रैवल करते हुए सारी चीज़े रह जाती है और तभी वो बाहर देखता है कुछ लोगों को जो कहे रहेते हमें जल्दी करना होगा ये होट जोन है इसे पार करके ही हम हमारे सेफ बेस तक बहुत सकते हैं तो किता है सामने लेडी डेड़पूल को जिससे वो कह रहा था तो तुम नमकराम बाहर आही गई मैं तुम्हें मार कर इस नेशन की गंदगी साफ करूंगा जिस पर लेड़पूल कहती है कैप्टन मैं तुम्हें चैलेंज करती हूँ कि तुम यही सारी लड़कियों से कह कर द जरियत तुमारे साथ यहाँ पर क्यों आया तभी दूसरी जगा कैप्टन लेडी डेड़पूल से कह रहा था अभी भी ज्यादा देर नहीं हुग यह लेडी तुम हमारे साथ आ सकती हो तुम बदला लेना छोड़कर लोयलेटी स्वेर सकती हो इस नेशन के लिए और तुम एक एक्जामपल बनोगी उन लोगों के लिए जिन्होंने गलट डिसीजन लिये है लेकिन उस पर लेडी डेड़पूल कहती है नहीं अब बहुत देर हो चुकी है और तुम उस गवर्मेंट के बारे में बात कर रहे हो जिसने हमसे हमारी आजादी छिन ली जिसने इस स्टे की है मुझे पता था तुम समझोगे नहीं लेकिन फिर भी मैं ट्राइकर इससे पहले वो आगे कुछ कह पाता उसे आकर एक किक पड़ती है लेकिन इस बार डेड़पूल की और डेड़पूल बात करने लगता है लेडी डेड़पूल से और इसी बीच कैप्टन की शिल्ड के बीच और इतना कहकर कैप्टन बढ़ता है उन दोनों को मारने के लिए और वो एक सुपर सोल्जर होनी की वज़े से उन दोनों पर भारी पड़ता है जिसे देखकर डेड़पूल कहता है इसे उलजाए रखो मैं अब आया जिस पर डेड़पूल कहती है स्मैक डाउन में मुझे अकेला छोड़कर जा रहे हो ये किसी भी लड़की का दिल नहीं जीत सकता लेकिन तभी कैप्टन लेड़पूल से कहता है देखा तुमारा साइड किक भी तुमारी साइड छोड़कर बाग गया जिस पर लेड़पूल उसे जवाब देती है तुम चेलिस मत हो और च तूट जाता है और इसी बात का फाइदा उटा कर डेड़पूल और लेड़ी डेड़पूल किक मार कर कैप्टन को बेहोस कर देते हैं और कैप्टन के नीचे गिरते ही डेड़पूल उसे कहता है इसे कहते है क्वालिटी में कूपना और उसे पंच करते हुए लेड़ी डे ठीक है और ये देखकर डेड़े डेड़पुल कहती है तुम काफी इंटरस्टिंग हो मैं सोच रही थी अगर मैं तुमारे इस मदद का शुक्रियादा कर पाती तो और वो अपना मास्क उतार कर उसका शुक्रियादा करती है और नॉर्मन होकर डेड़पुल कहता है मुझे व तुमारे इंटरडाइमेंशनल सेल्फ इंसिस्ट के साथ और वो उसे लेकर पोर्टल के तरह बढ़ता है और पोर्टल के अंदर जाकर वो एक डाइमेंशन में पहुचता है जा पर सारे कावबाई थे उसे देखकर लोग कहते है ये देखो डेड़पुल किड़ आ गया कोई जाकर शेरिफ फ्यूरी को बुलाओ और ये सुनकर डेड़पुल टेंशन में आ जाता है और वहाँ पर शेरिफ फ्यूरी आकर कहता है मैं तुम्हें अरे किये गए सारे जुर्मों के लिए और तभी वो कहता है नहीं इसकी ज़रुरत नहीं है तुम मुझे किसी और के साथ कन्फ्यूस कर रहे हो और तब वो देखता है लोगन को जो कह रहा था तुम अकिले नहीं हो मैं तुम्हारे साथ हूँ शेरिफ जिस पर निक्फियूरी कहता है ये तुम्हारा काम नहीं है बाउंटे हंटर एड़पुल वहाँ से निकलते हुए कहता है सिरियसली मैं तुम् मुझे उस डाइमेंशनल गेटवे से जाने दो जो रास्ते के बीच में है और हम अपने घर में चले जाएंगे तुम्हारे पहुच से बहुत दूर और तबी उसे दिखता है डेड़पुल किड जो कह रहा था ये देखो मेरा नया पाटनर आ गया एक और डेड़पुल हम म खोटाई उससे देखक कहती है मुझे लगा तुमने उस एडसे चुटकाः पालिया होगा जिस पर वो कहता है सुनो तो सही हम किस-किस जगा से गुजरे है जिस पर वो कहती है तुम क्या कह रहे हो तुम्हें बाइब गई सिर्फ दस मिनेट होए है, जिस पर डेड़पुल कहता है क्या सिर्फ दस मिनेट ऐसा कैसे हो सकता है, जिस पर कोई कहता है शायद मैं इसका जवाब दे पाऊ, क्यूकि मैं हूं सोर्सररो सुप्रीम, और तब हम देखते है वुडू को, जिससे देखकर पूल कहता है यह कोई फूल ओ विजन नहीं है